अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम लाए हैं Shami kabab की रेसिपी। आधा किलो कीमा लेंगे हम, अच्छे से चार से पाँच पानी से धो लेंगे। इसके लिए लेंगे हम गरम मसाला, एक चम्मच गरम मसाला, पिसा हुआ बोजवार, दालचीनी, दो इलायची, एक बड़ी इलायची और क्या बोलती हूँ इसको, सूखी मिर्च ती, दो से तीन लेंगे, उससे कलर आता है। और ये बड़ी एक प्याज की डली लेंगे, दो चम्मच लाल मिर्च लेंगे, एक चम्मच हल्दी लेंगे, नमक तो आपके टेस्ट के हिसाब हिसाब से लेंगे। और लेंगे
और थोड़ी सी चने की दाल,
और थोड़ी सी चने की दाल लेंगे। चने की दाल डालने से शामियाँ थोड़े नरम बनते हैं। और अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे, ये सब ले लेंगे।
और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट।
और दालचीनी भी डालेंगे, इलायची पीस कर डालेंगे। और एक कुकर लेंगे, उसमें कीमा डाल लेंगे, कीमा डाल लेंगे और थोड़ा अलग से रखेंगे कच्चा अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लेंगे, ये सब डाल लेंगे।
उसमें से हम हम्म,
नमक तो आपके टेस्ट के हिसाब से डालना चाहिए।
अब इसे हम गला लेंगे।
लाल मिर्च डालने से कलर आता है, सूखी मिर्च डालने से लाल। जायफल भी डालेंगे थोड़ा सा, दालचीनी डालेंगे, इलायची पीस कर डालेंगे अपन। ये सब हम डाल देंगे अच्छे से साफ़ कर कर प्लेट। दाल डालेंगे। दाल डालने से थोड़े नरम बनते हैं शामियाँ और अच्छे ही बनते हैं। एक प्याज की डली डालेंगे। और एक से डेढ़ गिलास पानी डालेंगे और फुल फ्लेम पर रख देंगे चार से पाँच सीटी के लिए। देखिए गल गया पूरा अच्छे से, दाल भी गल गई। आपको समझ में नहीं आया अगर से दाल तो ऐसा निकाल कर ऐसा देख लेना चाहिए हाथ से गली है गल गई दाल। अब हम इसे इसमें डालेंगे कोतमीर, पुदीना डालेंगे। डालकर फिर रखेंगे थोड़ा सा पानी सूखने के लिए। थोड़ा सा पानी है ना, उससे अपन ग्राइंडर में पीसे तो थोड़ा नरम हो जाता बहुत ज़्यादा। देखिए हो गया, ये बनकर रेडी हो गया। इसमें थोड़ा कच्चा कीमा भी रखना चाहिए। और ये पकाए सो है, पके हुए कीमे की शामियाँ हैं ये। देखिए अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। देखिए ग्राइंड कर कर तैयार हो चुकी है अपनी रेसिपी। अब अब हम हाथ के ज़रिए गोल बनाकर शामियाँ बनाएंगे। पहले हाथ में तेल लगा लेंगे, ऑयल लगा लेंगे।
की भाई।
अपने हिसाब से छोटे या बड़े।
अच्छा डरो ना कोई अच्छा बोलो।
देखिए, ऐसा हाथ में पहले तेल लगाना चाहिए हथेली पर, फिर ऐसा गोल कर कर उसे बीच में दबा कर बना लेना चाहिए शामिया। देखिए मैं कैसा बना रही हूँ। देखिए मैं बनाकर तैयार रख चुकी हूँ। आप इसमें डिज़ाइन कौन सा भी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, गोल या चौकनी कैसा भी बना सकते हैं।
चौकोनी
और तेल लेंगे हम, कढ़ाई में डालकर स्लो फ्लेम पर तलेंगे, ज़्यादा रखेंगे फ्लेम पर तो जल जाएगी वो और अंदर कच्चे रहेंगे, ऊपर लाल बन जाएंगे।
तीन कोने।
देखिए कितने अच्छे तले जा रहे हैं। देखिए तैयार हो गई हमारी रेसिपी शाम।
सब्सक्राइब कीजिए।
देखिए कितने अच्छे से बन गया है माशाल्लाह। देखिए कितने अच्छे से कलर भी आ गया है। और इसमें आप दही, नींबू या हरी मिर्च, प्याज कैसा भी खा सकते हैं आप। देखिए आपको मैं तोड़ के बताती हूँ। देखिए कितने अंदर से भी कितना अच्छे से पक गया। और मुझे सब्सक्राइब कीजिए नए हैं तो, और दुआ में याद रखिए। नए रेसिपी के संग फिर हाजिर होंगी मैं। अल्लाह हाफिज़।